कि प्रत्तेक मंत्र ओम से ही क्यों प्रारम होता है ओम को हमने एक दिन बताया था जो दुन ध्यान की या था पहले दिन कि ओम एक ऐसा अक्षड है जो आकास का पृति है जो सदा अवकास देता है खाली रहता है ओम प्रणविजा अक्षड है जो सब को अवगाय देने की शमता रखता है कैसा भी मंत्र हो किता है सब मेरे में समाज आएंगे तो ओम शब्द जो है प्रणवीजाक्षर होने से आकास का गोड़ होने से जैसे आकास में सभी द्रव पने शैढ़ाना में पढ़ाता ना सभी द्रव जश्में अवगायत होते हैं उसे आकास तो ओम भी एक ऐसी ही सकती है उस सब को अवगायत कर लेती है इसलिए और ओम शब्द जो है अपने आप में श्विकार के अर्थ में भी आता है किसे ने का आपको मेरी वास स्विकार है ओम ओम कोठा खाली कोठा के अर्थ में आता है जो समय सा कहता है कितने भी तुम चले आना हमारे हाँ सदा खाली इस्तान आपको मुलेगा इस परकार से ओम के कई विशेशन हैं